कुल्लू जिला मुख्यालय के साथ लगती लगघाटी के दूरदराज क्षेत्र जठानी गाँव में आगजनी से चार बहुमंजिला काष्ठकुणी शैली का मकान जलकर राख हो गया। सदर विधायक सुंदर सिंह ठाकुर ने इस हादसे में बेघर हुए परिवारों से मुलाकात की। उन्होंने पीड़ित परिवार को इस दुख की घड़ी में हर संभव सहायता देने का भरोसा दिलाया है। कुल्लू जिला मुख्यालय के साथ लगती लगघाटी के दूरदराज क्षेत्र जठानी गाँव में आगजनी से चार मंजिला मकान जलकर राख हुआ है, जिसमें 28 कमरे थे। आगजनी की घटना में सात परिवारों के 31 सदस्य बेघर हुए हैं। कुल्लू सदर के विधायक सुंदर सिंह ठाकुर पीड़ित परिवार से मिलने पहुँचे। उन्होंने परिवार को हर संभव सहायता देने का आश्वासन दिया है। विधायक सुंदर सिंह ठाकुर ने बताया कि लगघाटी के दुर्गम क्षेत्र जठानी गाँव में आगजनी की घटना में सात परिवारों के 31 सदस्य बेघर हुए हैं। उन्होंने कहा कि पीड़ित परिवार की हर संभव सहायता की जाएगी। उन्होंने कहा कि प्रशासन की तरफ से पीड़ित परिवार को फौरी राहत दी जा रही है। खाने पीने व रहने के लिए उचित प्रबंध किया गया है। उन्होंने उन्होंने कहा कि सरकार की तरफ से पीड़ित परिवार को आवास योजना में गृह निर्माण का प्रावधान किया जाए। वहीं उन्होंने गृह निर्माण के लिए पीड़ित परिवार को टीडी का प्रबंध करने की भी बात कही।
हमारे ये जो यहाँ पे जठानी गाँव है, इसमें जो ये लगभग हमारे जो लग घाटी का बहुत ही एक जो दूर दराज का इलाका है और ख़ास बलियानी से ऊपर, और यहाँ पे सात परिवार अभी जो इसमें इनको घर को एक चार मंजिला मकान था उसको नुकसान पहुँचा है। नुकसान क्या पूर्ण रूप से ये क्षतिग्रस्त हो गया है और दोपहर में ये जो आग लगी थी और इसमें ये जो सात परिवार के इकतीस सदस्य इसमें बेघर हुए हैं और मैंने, मैं यही इनको बताना चाहूँगा कि जो हर संभव सहायता सरकार की तरफ से जो भी होगी और उसके साथ में जो ये महावीर महावीर नंदेराम, शेर सिंह, दविंदर सिंह, सागर सिंह, रोशन लाल, श्रीमती माली देवी, इनके जो परिवार है और इसमें सारे इनके सदस्य हैं, इन्हें ऐसे दुख की घड़ी में इनका कुछ भी नहीं बच पाया है। और मैं सरकार से भी अनुरोध करता हूँ कि इन्हें ज़्यादा से ज़्यादा जो राहत राशि दी जाए, जो भी होगा, लेकिन उसके साथ में हम आ, कोशिश करेंगे कि अभी हमारी नई पंचायत यहाँ पे बनी है और लग घाटी की ये परंपरा है कि सभी पूरी घाटी के लोग, फाटी के लोग, हमारे गांव के लोग सभी ऐसे पीड़ितों की मदद करते हैं। मैं उनसे भी अनुरोध करता हूँ कि वो खुलकर इनकी मदद करें। लेकिन पंचायत जो हमारी बनी है ये परसों से अपना कार्य शुरू करेगी। मनरेगा के तहत इन्हें, क्योंकि इसी में इनकी गौशाला थी, इसी में इनके रहने के कमरे थे, मनरेगा के तहत जो भी बनता होगा गौशाला के लिए, इनके जो रिटेनिंग वॉल्स के लिए और बाकी जो जो भी टीडी की सुविधा होगी और उसके साथ में जो भी मकान बनाने में मैं चाहूँगा कि इनके कम से कम इन्हें मकान बनाने में भी आवास योजना के तहत इन्हें चयनित किया जाए।
सिटी चैनल के लिए कुल्लू से Dalip Thakur की रिपोर्ट।